नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारी YouTube channel Master Vaibhav Hire में। सो गाइस, आज की इस वीडियो में देखने वाले स्टैंडर्ड 10th board exam 2023 के लिए एक साइंस पार्ट 1 की एक Model Question Paper जो कि आपके स्क्रीन के ऊपर हम आप सभी के लिए लेके आए हैं। सो गाइस, सबसे पहले आपको एक सिंपल सी स्टेप करनी, इस वीडियो को लाइक कर देना है, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन पे भी सेट कर देना है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन पेपर होने वाली है वो आपको 100% हेल्प करेगी, क्योंकि आंसर शीट के साथ हम आप सभी को देने वाले हैं, यानी कि जो क्वेश्चन पेपर आपको ये मिल रही है ये पूरी आंसर शीट के साथ हम आपको मॉडिफाई करके दे रहे हैं। एंड और अगर आपको इस क्वेश्चन पेपर का साथ ही साथ इसके पीडीएफ का आंसर शीट का पीडीएफ चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दी है, वहाँ पर आप जाके इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो आंसर शीट के साथ। और अगर आप इसकी प्रैक्टिस करते हो तो 101% आपको इसका फायदा होगा, इसका यूजेस होगा। और इस वीडियो को ना आप अपने फ्रेंड्स के साथ टेलीग्राम हो, इंस्टाग्राम हो या स्नैपचैट हो, और साथ ही साथ अगर आप व्हाट्सएप पे भी शेयर करते हो या किसी ग्रुप पे भी शेयर करते हो तो उनको यूज़ होने वाला है। सो एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि आप सेंड कर देना। और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ए वन में बोला गया है, ए में आपको choose the correct alternative and write the alphabet. First में बोला गया है the number of electrons in the outermost shell of alkali metals is dot dot dot. So guys, इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। फर्स्ट वाला ए में बोला गया है 3, बी में बोला गया है 7 और सी में बोला गया है फर्स्ट और डी में बोला गया है 2। और अब देखिए गाइज, आपको चार ऑप्शन है, चार में से करेक्ट ऑप्शन जो है वो है सी नंबर वाला, यानी कि फर्स्ट तो आपको आंसर शीट में कैसे लिखना होगा, सिर्फ फर्स्ट डाल के आंसर बोल के सी लिखना होगा, यानी कि अल्फ़ाबेट ही लिखना है आपको, उसका जो नंबर है वो नहीं लिखना है, सिर्फ अल्फ़ाबेट लिखना पड़ेगा। ये मैंने सिर्फ आपको मुझे एक स्क्रीन के ऊपर आपको प्रेजेंट करनी थी, इसलिए मैंने इसको ऐसे किया, इसको ऐसे सॉल्व किया है, ठीक है। लेकिन आप अगर बोर्ड एग्जाम में इसको आंसर शीट के ऊपर ऐसा लिखते हो तो ये गलत होगा, आपको वहाँ पर मार्क नहीं मिलेगा, ठीक है। सेकंड पे चलते, at the time of short circuit, at the time of short circuit the current in the in the circuit dot dot dot. So guys, आपको इसमें भी चार ऑप्शन दिए गए। फर्स्ट में है इंक्रीज, बी में बोला गया है डिक्रीज, सी में बोला गया है remains the same and D में बोला है increases in steps. So guys, इसका आंसर जो है वो जो है वो है ए, यानी कि इंक्रीजेस। तो ए नंबर वाला जो ऑप्शन है वो आपका करेक्ट ऑप्शन है। तो थर्ड की तरफ चलते हैं। थर्ड में बोला गया है dot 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 is the use to study the anomalous behaviour of water. So इसमें भी चार ऑप्शन दिए गए हैं। ए में है कॉलीमीटर, कैलीमीटर, उसके बाद बी में है जूल्स एपरेटस, तो उसके बाद सी में बोला गया है थर्मोस फ्लास्क एंड डी में बोला गया है होप्स एपरेटस। सो गाइस, इसका ऑप्शन जो है डी नंबर का ऑप्शन जो करेक्ट है, Hoppe's apparatus is used to study of the एमोली anomalous behaviour of water. So guys, fourth number पे चलते हैं। Dot dot is the general formula of alkane. So guys, कौन सा फार्मूला है अल्केन का? यहाँ पर चार ऑप्शंस दिए गए। ए में बोला गया है C N H two N, उसके बाद बी में बोला गया है C N H two N plus two, उसके बाद सी में बोला गया है, बी में था, उसके बाद सी में बोला गया है C N H two N minus two, उसके बाद डी में बोला गया है N H N minus two. So देखिए यहाँ पर चार फार्मूलाज दिए गए हैं और वो पूछा गया आपका अल्केन का कौन सा फार्मूला है। तो ए नंबर वाला जो है C N H two N, this is the formula of alkane. So आपको आंसर में लिखना है ऑप्शन नंबर ए जो कि आपका इसका अल्फाबेट है, सो वो आपको लिखना पड़ेगा। पाँच में जाते हैं, फिफ्थ वाला क्वेश्चन देखते हैं। फिफ्थ वाला आपकी जो बोलते हैं आप फिल इन द ब्लैंक्स, उसको देखते हैं। उसमें बोला गया है when an object is placed at two F one of convex lens its image is form. So guys इसमें दिए गए हैं चार ऑप्शन। फर्स्ट वाला बोला गया है ए में बोला गया है एट एफ वन, बी में बोला गया है at two F two, C में बोला गया है बियॉन्ड टू एफ टू और डी में बोला गया है on object on the same side of the object. So इसका जो आंसर है अल्फ़ाबेट जो करेक्ट है वो बी नंबर वाला at two F two. So guys इसी तरीके से हमारा फर्स्ट जो क्वेश्चन होता है वो फर्स्ट ए वन का ए जो है वो एक्टिविटी कंप्लीट हो चुकी है, वो भी फुल आंसर शीट के साथ। सो इसी के साथ साथ ना आपको एक इंपॉर्टेंट टिप बताना भूल गया, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब अभी तक भी नहीं किया है, जिन्होंने किया उनका धन्यवाद, दिल से शुक्रिया। हमारा चैनल आपको प्रोवाइड क्या कर रहा है, हमारे चैनल पर आप सभी को पास्ट ईयर की सभी सब्जेक्ट की क्वेश्चन पेपर वो मिल जाएगी आंसर शीट के साथ, साथ ही साथ उसका पीडीएफ भी मिल जाता है हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर। यानी कि आप बोर्ड एग्जाम में, SSC board exam में ज़्यादा से ज़्यादा परसेंटेज कैसे ला सकते हो, इसके लिए हम आपको बहुत कुछ मटेरियल प्रोवाइड कर रहे हैं। सो जाओ एंड अभी चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ ही साथ आपके जो भाई लोग हैं, आपके जो फैमिली मेम्बर्स है उनके नंबर्स पे भी सेंड कर दो और उनको भी बोलो टेंथ के स्टूडेंट्स तक ज़्यादा से ज़्यादा मार्च एंडिंग तक हमें पहुँचाने, यानी कि मार्च में आपका पेपर स्टार्ट होने वाला है ना, तो उन सब स्टूडेंट्स को इसका फायदा कैसे हो सकता है यह आपकी जिम्मेदारी है। सो आप वीडियो को शेयर करना मत भूलेगा। तो चलिए answer the following questions B में बोला गया है। फर्स्ट में बोला गया है draw the structure of benzene. अब देखिए स्ट्रक्चर करना है बेंजीन का, ड्रॉ सिर्फ स्ट्रक्चर ऐसा करोगे, यहाँ पर देख सकते हो आप, जस्ट सेकंड, ऐसा जो है ये इसका स्ट्रक्चर है, ये सिर्फ इसका आंसर है, लेकिन मैंने आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देने के लिए कि मुझे यूट्यूब पे अपलोड करना था इसलिए आपको ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देने के लिए लिखा है point to point. Benzene is an organic compound with a chemical formula C six and H six, यानी कि बेंजीन में कार्बन सिक्स होते हैं एंड हाइड्रोजन भी सिक्स होते हैं। उसके बाद बोला गया है, मैंने सेकंड पॉइंट लिखा है, it has the hexagonal ring structure with an alternate carbon carbon double bond. अब देखिए क्या होता है इसमें जो हेक्सागोनल रिंग स्ट्रक्चर होता है हेक्सागोनल टाइप का, इसका जो होता है वो रिंग होता है। उसके बाद each carbon atom is benzene has a one hydrogen atom attach to it, और हर एक कार्बन को वन हाइड्रोजन अटैच होता ही है। अब देखिए इस तरीके से इसका स्ट्रक्चर आपको ड्रॉ करना है और यही इसी को आपको मार्क्स दिए जाने वाले। ऊपर का आप, आप नहीं भी लिखो तो भी चलेगा, लेकिन ये स्ट्रक्चर आपको लिखना है। ऊपर का लिखते हो तो आपको मतलब, उस, वो जो आपका सुपरवाइजर रहेगा पेपर चेक करने के लिए, जो कोई भी रहेगा आपको, वो आपको मतलब उसके नज़र में आपको एक पॉजिटिव पॉइंट क्रिएट हो जाएगा और आपको मार्क्स अच्छे से अच्छे मार्क्स देने की कोशिश करेगा। सेकंड पे चलते हैं, observe the correlation in the first pair, complete the second pair, यानी कि कंप्लीट the correlation जो होता है उससे वो रिलेटेड है। अब देखिए I I R N S S यानी कि डायरेक्शन शोइंग सैटेलाइट। अब आपको इनसैट दिया गया है तो इसका क्या फॉर्मूला है, वो डॉट डॉट करके लिखा गया था जो कि मैंने आंसर लिया, लिखा है, प्रोवाइड टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज। इनसैट का इनसैट टे सैटेलाइट क्या करता है, प्रोवाइड कम्युनिकेशन सर्विसेज, ये है। अब देखिए डिफाइन वन कैलोरी, यानी कि वन कैलोरी की डेफिनेशन लिखनी है फर्स्ट में। अब आपको इसकी डेफिनेशन मैं बताता हूँ। The amount of heat necessary to raise the temperature of one gram of water by 1 degree Celsius from 14.5 degree Celsius to 15.5 degree Celsius is called 1 calorie. इस डेफिनेशन को गाइज आपको याद करके रखना है, यानी कि अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा भी जाए तो आपको याद आना चाहिए कि Master Vaibhav Hire के चैनल पे आपने देखी थी एक वीडियो जिसमें इसकी डेफिनेशन लिखी गई थी और वही से हमने याद करके रखी तभी से ये फॉर्मूला। सो इसी पॉइंट पे इस वीडियो को लाइक कर दो और आप <laughs> एग्जाम में आए तो भी लाइक कर सकते हो। फोर्थ में है स्टेट ट्रू और फॉल्स, यानी कि सही या गलत आपको लिखना है, ये बात सही है या गलत। Magnetic lines of force always cross each others. So guys ये जो है, ये, ये जो विधान है, ये जो स्टेटमेंट है, ये फॉल्स है, यानी कि गलत है, चूँकि तो यहाँ पर फॉल्स लिखा गया है। अब देखिए फिफ्थ में दिया गया है for one, find one odd one out, यानी कि इसमें से कौन सा एक अलग है वो पहचानना है। अब देखिए रिफ्लेक्शन, उसके बाद है न्यूट्रलाइजेशन, रिफ्रैक्शन एंड डिस-, डिस्प्रेशन। और यहाँ पर स्पेलिंग पे आप करेक्शन लग रहा होगा तो स्पेलिंग करेक्शन हो सकती है। अब देखिए आंसर इसका न्यूट्रलाइजेशन, ओ क्यू है लेकिन ओ नहीं लिखा, लेकिन इंपॉर्टेंट बात है कौन सा अलग था वो हमने लिखा है। ए टू में बोला गया है गिव साइंटिफिक रीजंस। अब देखिए गिव साइंटिफिक रीजंस में आपको तीन दिए जाते हैं, बोर्ड एग्जाम पैटर्न पे ही क्वेश्चन पेपर है, ध्यान से इस वीडियो को पूरा देखिएगा, मिस मत कीजिएगा। एन टू जैसे कि तीन दिए जाते हैं और एन टू करने के लिए बोला होता है, तो यहाँ पे भी एन टू करने के लिए बोला गया है। फर्स्ट में बोला गया आपको फर्स्ट वाला गिव साइंटिफिक रीजन में carbon atoms are capable of form of forming an unlimited number of compounds. तो इसका आंसर है, आपको आंसर पॉइंट टू पॉइंट लिखना है। फर्स्ट पॉइंट में मैंने, अ, यानी कि यहाँ पर लिखा गया है फर्स्ट पॉइंट में compound has the proper, just second guys, compound has the property of catenation two or more carbon atom can share some of their valence electrons to form single, double and triple bonds. उसके बाद सेकंड पॉइंट में लिया, लिखा गया पॉइंट करके ही लिखना है आपको। जब आप बोर्ड एग्जाम में आंसर लिखोगे आंसर शीट पे तो पॉइंट करके ही, आप कितना भी बड़ा आंसर हो, चाहे वो कोई भी पेपर हो, मराठी का हो, हिंदी का हो, इंग्लिश का हो, साइंस का हो, हिस्ट्री का हो, या तो आपका जियोग्राफी का हो, आपको कैसे लिखना पड़ेगा point two point answer T हो। जैसे कि आपको हिंदी में, सोशल साइंस में यानी कि आपकी जियोग्राफी और हिस्ट्री में होता है, क्या होता है कि आपको टिप लिखने के लिए होता है, ठीक है। और बड़े-बड़े आंसर होते हैं जैसे कि, अ, भौगोलिक कारणे दिया, ऐसे ऐसे आपके क्वेश्चंस होते हैं, तो उसमें भी आपको पॉइंट डालना है। अब सेकंड पॉइंट में देखते हैं the straight, the straight chains और द ब्रांच चेन्स और rings may have a different shapes and sizes. This, this result in the formation of many compounds. Hence carbon atoms are capable to forming an unlimited number of compounds. तो इसका हमने साइंटिफिक रीजन लिख दिया है। अब सेकंड वाला है person suffering from hyper.
Hypermetropia uses spectacles of convex lens. इसका आंसर है आपको पॉइंट करके लिखा गया है, इसका भी आंसर फर्स्ट में a person suffering from a myopia can see nearby objects clearly as the image of an nearby object is formed on the retina but can not see distant object clearly as clearly as the image of a distance object is formed in the front of the retina instead of up on the retina. Second में बोला गया है अ कॉन्वेक्स लेंस, यानी कि सेकंड पॉइंट में a convex lens diverges the ray of a light passing through it when the spectacles of con concave lens of appropriate power are used. The parallel rays coming from the distant object are delivered, delivered to pro-, proper extent before they are the incident on the eye lens. Therefore, after the converging action of the eye lens, the image of a distance object is formed on the retina of the eye and hence the dist-, distant object can see seen clearly. उसके बाद थर्ड साइंटिफिक रीजन में बोला गया है the value of acceleration g is greater at the pole than at equator. तो इसको आपको एक्टिविटी के तौर पे हम खुद दे रहे हैं कि आपको इसका साइंटिफिक रीज़न आपको खुद लिखना है, चाहे आप इंटरनेट से लिख सकते हो या तो मोस्ट लाइकली 1121 जो सेट होता है आपका उससे भी आप लिख सकते हो, या आप किसी भी वो, यानी कि आप आपके टेंथ का जो, अ, साइंस पार्ट वन का जो बुक के किताब है उससे भी आप इसका आंसर फाइंड करके साइंटिफिक रीज़न आप लिख सकते हो। एक एक्टिविटी के तौर पर आपको दिया जा रहा है, नहीं आ रहा है तो भी हमने टेलीग्राम पे इस क्वेश्चन पेपर को सेंड किया एंड आंसर भी आपको मिल जाएगा। अब बी में बोला गया answer the following sub sorry answer the following questions आप देख सकते हो, बी में बोला गया है एंड यहाँ पर बोला गया है एनी थ्री, जैसे कि आपको पाँच दिए जाते हैं उसमें से कौन सी भी आप तीन कर सकते हो, ये कि बोर्ड पैटर्न पे क्वेश्चन पेपर, अ, डिपेंड है, ठीक है, यानी कि उसके ऊपर एक क्वेश्चन पेपर है और हम आपको आंसर शीट के साथ प्रोवाइड कर रहे हैं। फर्स्ट में बोला गया है complete the following with correct word, यानी कि आपको एक डायग्राम दी गई है method of preventing corrosion. So आपको ऐसा बोला गया है। सो आपको यहाँ पर क्या करना है ना, यानी कि एनी वन आपको जस्ट सेकंड में आपको बताता हूँ कि यानी कि आपको इसमें से आप जो भी पॉइंट्स है करेक्ट पॉइंट्स है उसको डालना है, यानी कि आप, अ, कोरोजन्स के पॉइंट्स जो कि पेंटिंग है, उसके बाद है गैल्वेनाइजेशन, उसके बाद अलॉइंग और ग्रीसिंग और ऑयलिंग, इस तरीके से। अब चलते आगे, आगे बोला गया आपको सेकंड में a bulb of forty watt is connected across a source of two two twenty volt, find the resistance of the bulb. अब देखिए आपको जो बोला गया है बल्ब जो है 40 वोल्ट का है और ये कनेक्टेड है सोर्स ऑफ 240 वोल्ट के कनेक्शन से कनेक्टेड है। अब रेसिस्ट, रेसिस्टेंस आपको फाइंड करना है। अब डाटा दिया गया है, इसका भी आंसर लिया गया है, डाटा इज इक्वल टू यानी कि डाटा है पावर जो है तो वो 40 वाट की है और वोल्ट जो है वो दो, 220 वोल्ट का है। अब resistant is equal to what ऐसा लिखा गया है। उसके बाद power is equal to आपको वोल्ट लिखना है, उस, उसके बाद is equal to volt and volt upon resistance is equal to volt square upon resistance. So इसका आंसर जो आएगा एट लास्ट आप करके देखिएगा 1210 यानी कि 1210 ये इसका रेसिस्टेंस आने, आने वाला है। जो आप करके भी देखो, इंटरनेट पे भी देखो तो यही आंसर आने वाला है। तो चलिए आपको इन देयरफॉर करके लिखना पड़ेगा, यहाँ पे देयरफॉर नहीं लिखा है। The resistance, the resistance of the bulb is, is equal to लिखो या तो इज भी लिख सकते हो 1210 यानी कि 1210 रेसिस्टेंस। इस तरीके से आप उसका सिंबल भी लिख देना। उसके बाद explain the following reaction giving balanced chemical equation, magnesium strip is burn in air. अब आपको ये जो है ये स्टेटमेंट जो बोली गई है, ये जो आपको बोला गया है गिविंग बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन, ये फॉलोइंग रिएक्शन, ये जो रिएक्शन है वो आपको एक सूटेबल एग्जांपल देके इसको क्या करना है, एक्सप्लेन करना है। अब देखिए आंसर बोला गया है, इसका आंसर भी लिखा है, when magnesium ribbon is burn in air, magnesium reacts with the oxygen present in the air to form magnesium oxide, the reaction occurs as follows. तो रिएक्शन भी लिखी गई है two M G plus O two gives two M G O, this is the reaction. आपको ऐसे ही लिखना है, तो आप मतलब जो इसमें हमने शो किया है वैसे के वैसे आंसर लिखते हो तो 100% आप स्कोर कर सकते हो। अब फोर्थ में बोला गया, फोर्थ वाला इसमें ही स्टेट मॉडर्न पीरियोडिक लॉ। अब हमको 3 करने थे, हम चार चौथा भी देख रहे हैं यहाँ पर, हमने सिर्फ वो एक एक्टिविटी पे दिया था आपको, ये नहीं। अब देखिए इसमें बोला गया था एनी थ्री, जो कि हमने एक्टिविटी पे कंप्लीट कर लिए। उसके बाद हमने ये, ये जो था ये स्टेटमेंट भी सॉल्व कर लिया, हमने रेसिस्टेंट भी फाइंड कर लिया। उसके बाद हम थर्ड नेम में जो था कि explain the following reaction giving balanced chemical equation, ये भी हमने कर लिया। अब हम कर रहे हैं फोर्थ नंबर वाला, 3 बोले थे अब फोर्थ कर रहे हो। आप बोर्ड एग्जाम में अगर आपके पास समय कम रहता है तो आप इसे ना ही करो तो बेटर रहेगा, मतलब समय उतना ही रहता है, 2 ही घंटे का रहता है, लेकिन अगर आप टाइम मैनेजमेंट करके लिखते हो तो भी आपके लिए अच्छा हो सकता है। ये नहीं तो आप इसमें जो ज़्यादा एक्स्ट्रा क्वेश्चंस होते हैं उसमें अगर टाइम टाइम लगा तो, तो शायद से आपको एट लास्ट में जो 5-5 या तो 4-4 3-3 मार्क्स वाले क्वेश्चन होते हैं वो आपके मिस हो जाए, ऐसा भी हो सकता है। इसलिए आपको टाइम मैनेजमेंट करते हुए क्वेश्चन पेपर को यानी कि आपके पेपर को सॉल्व करना है। अब देखिए state modern periodic law and B में बोला गया डिफाइन वैलेंसी ऑफ एलिमेंट्स, दोनों के भी आंसर लिखने हैं। फर्स्ट में हम देखते हैं एक आंसर मॉडर्न पीरियोडिक लॉ क्या कौन सा है। तो मॉडर्न पीरियोडिक लॉ ऐसा है कि the chemical and physical properties of elements are the periodic function of their atomic number. This is the mod, uh, modern periodic law. And हम सेकंड की तरफ था वैलेंसी ऑफ एन एलिमेंट, उसको डिफाइन करना है। The number of hydrogen atoms which combine with one atom it is called valency of an element. आगे बढ़ते गए, आगे दिया गया फिफ्थ में, अब पांचवा भी हम देख रहे हैं, जैसे कि 5 दिए गए थे मैंने बोला था, एंड इन्हीं 3 सॉल्व कर रहे थे, अब हम पांचों सॉल्व कर रहे हैं, पांचवे की तरफ बढ़ते हैं। Why are geostationary satellite not useful for studies of polar regions. अब देखिए जियो स्टेशनरी सैटेलाइट पढ़ाई के लिए यूजफुल क्यों नहीं होता, क्यों इसका इस्तेमाल नहीं किया जाता, ऐसा बोला गया है। तो इसका आंसर है the geostationary satellite orbits above the equator, thus this are Not useful for studies of polar regions. अब देखिए ए थ्री की तरफ चलते, ए थ्री में बोला गया आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। अब देखिए गाइज ए थ्री में आपको दिया जाते हैं टोटली एट क्वेश्चंस होते हैं, सब क्वेश्चंस बड़े बड़े क्वेश्चंस होते हैं, बड़े बड़े आंसर्स होते हैं, जो कि फिफ्टीन मार्क्स के लिए आता है टोटल, यानी कि पर क्वेश्चन ईच क्वेश्चन आपको होता है तीन मार्क्स के लिए। इसको ध्यान से देखो, ध्यान से पढ़ो, मैं बोल रहा हूँ जो आपको पॉइंट टू पॉइंट नॉलेज दे रहा हूँ उसको याद रखो और बोर्ड एग्जाम में अप्लाई करो, हंड्रेड परसेंट आप स्कोर कर जाओगे। कि आपको जो होता है ए थ्री में जो होता है ना, उसमें टोटली आपको आठ क्वेश्चंस होते हैं, बड़े बड़े क्वेश्चंस होते हैं, तीन तीन मार्क्स के लिए होते हैं, तो आपको आंसर भी उतना ही लिखना पड़ेगा, यानी कि तीन मार्क्स आप उसमें अचीव कर सको इतना आपको तो लिखना ही पड़ेगा, ठीक है। सो आपको ये जो आपको उसमें से पाँच सॉल्व करने होते हैं और पर क्वेश्चन आपको ईच क्वेश्चन आपको थर्ड मार्क के लिए, अ, तीन मार्क्स के लिए रहता है और उसमें से पाँच करना है, एट में से पाँच। अब देखिए हमने कितने सॉल्व करते हैं वो भी देखते हैं कितने सॉल्व किए हमने। फर्स्ट में बोला गया है describe the structure of modern periodic table. अब मॉडर्न पीरियोडिक टेबल का स्ट्रक्चर आपको डिस्क्राइब करना है, यानी कि उसके बारे में थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन लिखनी, डिस्क्राइब करना है। अब इसका आंसर देखते हैं, in the modern periodic table there are seven horizontal rows called periods and groups. The arrange sorry guys, एक लाइन जो है वो मिस हो गई, फिर से रीड करता हूँ। In the modern periodic table there are seven horizontal rows called periods and eighteen vertical columns one to eight called groups. यानी कि मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में हॉरिजॉन्टल रोज है जिस, रोज है जिसे हम पीरियड्स बोलते हैं। उसके बाद एटीन वर्टिकल कॉलम्स है जो वन टू एट जिसे हम एरोज, सॉरी ग्रुप्स बोलते हैं। उसके बाद the arrange The arrangement of the periods and groups result in the formation of boxes. The elements of this group from the salt, they are they are noble gases and under normal conditions they are inert. तो उसके बाद सेकंड की तरफ चलते हैं। आपको सेकंड में है ना गाइस एक डायग्राम दी होती है, मतलब दी वहाँ पर दी होगी बोर्ड एग्जाम में, ऐसा नहीं बोल रहा है, लेकिन दी थी यहाँ पर। सेकंड में बोला गया answer the following question with the help of the following diagram. अब ह्यूमन आई की, ह्यूमन ई की आई की जो भी बोलते हो उसकी जो डायग्राम है वो डायग्राम दी गई थी एंड उसके ऊपर आपको कुछ क्वेश्चंस पूछे गए थे, उसका आंसर देना था। अब उसकी जो डायग्राम है वो यहाँ पर तो नहीं निकलेगी, लेकिन डिस्क्रिप्शन में जब आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेते हो तो उसकी इसकी क्वेश्चन पेपर जो है हमने आंसर शीट बनाई है उसकी क्वेश्चन पेपर भी वहाँ पे अवेलेबल है। सो जाइए डाउनलोड करिए, उस क्वेश्चन पेपर को भी देखिए, साथ साथ इस पीडीएफ को भी वहाँ से गेट कर सकते हो और बाकी के सब्जेक्ट की भी क्वेश्चन पेपर्स आप वहाँ से गेट कर सकते हो। तो टेलीग्राम को ध्यान से ज्वाइन कर लेना, बहुत कुछ काम के दे रहे हैं यार SSC board exam के लिए। हमारी सिर्फ इतनी इच्छा है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लाओ और स्कोर करो। हमारा चैनल आपकी यानी कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स देने के लिए बहुत कुछ मेहनत कर रहा है। अब देखिए फर्स्ट क्वेश्चन था name the type of lens in the human eye. अब इसका आंसर है the human eyes eyes lens is the transparent. और नेक्स्ट पेज पे इसका थोड़ा सा आंसर आया है क्रिस्टलाइन डबल कॉन्वेक्स लेंस। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन था name of the screen at which the maximum Amount of incident light is related. इसका आंसर है maximum, maximum amount of incident light is refracted, refracted inside the eye at the outer surface of the cornea. तो इसका आंसर ये हो गया। अब थर्ड वाला था state the nature of the image, image form of the object of the screen inside the eye. The image of the object created on the inside screen of the object eye, real and inverted. Third में बोला गया है कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल। अब आपको टेबल कंप्लीट करना था तो टेबल किसका था वो भी देखने वाले हैं। थर्ड में बोला गया कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल, तो यहाँ पर टेबल था straight chain of carbon compound and structure formula, molecular formula and name of the compound. इसमें ना आपको मीथेन, इथेन, मिथाने, इथाने जो भी बोलते हैं, मीथेन, इथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन, इसके ऊपर आपको उसका क्या बोला गया है, क्या क्या स्ट्रेट कार्बन कंपाउंड, उसके बाद molecular formula and structural formula आपको ड्रॉ करने के लिए बोला गया था। उसमें कुछ ऑप्शंस थे जो कि आपको दिखाई देंगे। यहाँ पर सी दिया गया था कंपाउंड चेन कार्बन में, तो उसका स्ट्रक्चरल फार्मूला सी एंड चार यानी कि सी एच फोर जो कि हमने स्ट्रक्चरल फार्मूला, फार्मूला भी डाउनलोड कर, अ, यानी कि लिख दिया। उसके बाद मीथेन, ये किसका है, मीथेन का है। उसके बाद डबल सी दिया गया था, उसका भी हमने स्ट्रक्चरल फार्मूला ड्रॉ कर दिया जो कि सी टू एच सिक्स आता है, जो कि हमने ड्रॉ कर दिया है। यहाँ पर ड्रॉ नहीं किया था, वो ड्रॉ करने के लिए बोला था, यानी कि मीथेन का ऑलरेडी दिया गया था। उसके बाद उस, ये जो इथेन है उसका मॉलिक्यूलर फार्मूला भी नहीं लिखा था, जो कि हमने खुद लिखा है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे डॉट डॉट देख सकते हो, यानी कि वहाँ पे ब्लैंक्स फिल नहीं की थी। अब देखते हैं थर्ड, यानी कि थर्ड था ट्रिपल सी दिया गया था हमें, सी सी सी, और इसका हमने स्ट्रक्चरल फार्मूला ड्रॉ कर दिया। मॉलिक्यूलर फार्मूला हमें ऑलरेडी दिया गया था सी थ्री एच एट, इस तरीके से। और ये जो है ये फार्मूला किसका ये पूछा गया था, तो ये प्रोपेन का है, ये भी हमने लिख दिया। आगे बढ़ते गए, आगे दिया गया हमें चार सी है और इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला हमें नहीं दिया गया था, स्ट्रक्चरल फार्मूला दिया गया था, लेकिन मॉलिक्यूलर फार्मूला लिखना था, साथ ही साथ एक किसका है वो भी लिखना था। तो ये इसका ये मॉलिक्यूलर फार्मूला जो है C four H ten and ये और ये ब्यूटन, ब्यूटेन का है, ठीक है। आगे बढ़ते चार में दिया गया why, why, why is it DP, sorry guys, why, why is it beneficial to use a satellite launch vehicle mode up up more than one stage. So guys इसका आंसर लिखा गया है the major proportion of weight in satellite launch vehicles is contribute, contribute of contributed by fuel. Thus vehicle have a, have to carry a large weight of a fuel during the during the course of journey. The overcome his prob the overcome this problem of launch vehicles carrying heavy lo-, heavy load during its entire journey, it is provided with more than one stage. अब देखते हैं पांच, पांचवें में बोला गया observe the following figure of reactivity series of metals and answer the questions. अब आपको किसकी गाइज, आपने जैसे कि पढ़ा मैंने रिएक्टिविटी सीरीज ऑफ मेटल्स, इसकी एक डायग्राम दी गई है, उसके डिपेंडेंट क्वेश्चन है, उस पर आपको क्वेश्चन पूछा गया है। पहला क्वेश्चन है इसमें name of the most highly reactive metal and least reactive metal, यानी कि सबसे highly reactive metal and less reactive metal का नाम लिखने हैं। तो मोस्ट हाईली रिएक्टिव मेटल जो है वो है potassium and most less reactive metal जो है वो है गोल्ड। इस तरीके से आपको उसका आंसर लिखना है। उसके बाद सेकंड में बोला गया है name two metals which react with water, ऐसे दो एलिमेंट्स का नाम लिखना है जो वाटर के साथ रिएक्ट करते हैं। सो फर्स्ट में आता है पोटेशियम एंड सेकंड में सोडियम। तो आप इसका आंसर पोटेशियम एंड सोडियम ऐसा लिख सकते हो, अगर आप लाइन में भी लिखना चाहो बना करके तो लिख सकते हो। उसके बाद थर्ड में बोला गया है name two moderately reactive metals, तो जिंक एंड आयरन, इसका आंसर भी हमने लिख दिया है। आगे बढ़ते आगे सिक्स में बोला गया what is meant by specific heat capacity, how will you prove that different substances have a different specific heat capacities, diagram is necessary. इसको भी आपको हम एक्टिविटी के तौर पे देते हैं, इसको भी आपको खुद से सॉल्व करना है, इसमें डायग्राम भी निकालनी है इसलिए हमने नहीं निकाला, लेकिन आपको इसका आंसर खुद से लिखना है। अगर नहीं लिख पाते तो बोला ना मैंने, टेलीग्राम पे जाओ, आंसर अवेलेबल है। आगे बढ़ते हैं, आगे सेवन में from Newton's law of gravitational drive derive the formula for the acceleration due to gravity, sorry gravity. So इसका आंसर भी आपको एक्टिविटी के तौर पे दिया जा रहा है। उसके बाद एट में था read the given passage and answer the following questions, यानी कि पैसेज दिया गया था उसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस थे। अब क्वेश्चन फर्स्ट था name the two wires having a potential difference of 220 watt. दो वायर्स का नाम लिखना है जिसमें डिफरेंट है 220 वैट्स का, वो पैसेज में से ही लिखना था तो हमने फाइंड कर लिया the live and neutral wire है वो पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ 220 वैट्स। उसके बाद सेकंड में बोला गया what is short circuit, short circuit मतलब क्या, तो इसका आंसर है due to fault in the equipment और due to equipment, due to equipment और if the plastic coating on the live and neutral wires gives away, the two wires come in the contact with each other and a large current flow through it producing heat. This is known as the short circuit. तो शॉर्ट सर्किट उसी में से, उसी में से मतलब जो पैराग्राफ दिया जाने वाला है ना परिच्छेद, उसी में से उसका आंसर लिखना है, ठीक है। जो जैसा दिया गया है उसी का आंसर, चाहे आपको दूसरा भी परिच्छेद आ सकता है, दूसरा भी यानी नहीं तो आ भी नहीं सकता, ऐसा हो सकता है। थर्ड में गाइस आप सभी को देख सकते हो यहाँ पर थर्ड में write the function of fuse. तो फ्यूज़ का फंक्शन क्या है, fuse wire protect circuit and appliance by appliance by stopping the flow of any excess electric current. अब देखिए गाइस ए फोर में दिया गया है, लास्ट वाला क्वेश्चन है आपका ए फोर में एनी वन होता है, जो कि आपको कंप्लीटली आपके 3 से 4 मार्क का क्वेश्चन कंपलसरी होता ही है, और दो ही दिए गए होते हैं, एक तो डायग्राम पे डिपेंडेड होता है या तो आपको सब क्वेश्चन होता है। अभी यहाँ पे एक डायग्राम दी गई थी जिसको मैंने डायरेक्टली डैश मार दिया, वो क्वेश्चन क्या है वो भी नहीं मैंने यहाँ पे लिखा, गलती से मेरे को याद नहीं रहा, थोड़ा सा मेरे से मिस्टेक हो गई, ठीक है, लेकिन आपको मैं दे दूंगा वो क्वेश्चन। आप टेलीग्राम को ज्वाइन करने के बाद आपको वो क्वेश्चन पेपर तो गेट हो जाएगी। सेकंड में बोलते हैं, सेकंड में क्या था हमारा, यानी कि एनी टू कर रहे थे तो हमने सेकंड वाला किया है जिसमें दो सब क्वेश्चन थे। फर्स्ट क्वेश्चन था state the factor which affect the rate of reaction, यानी कि वो रेट ऑफ रिएक्शन जो अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स है उस वो लिखने थे। तो रिएक्टेंट कॉन्सेंट्रेशन, उसके बाद the physical state of the reactant and surface area, temperature and the presence of a catyls, catyls are the four main factor that affect reaction rate. उसके बाद सेकंड में बोला गया था how does the rate of reaction depends on the depends on the nature of the reactant. तो इसका illustrate with the suitable example, example के साथ इसको इंसुलेट करना था। तो फर्स्ट में है when the reactant combines with the two और more than reactions then the rate of a chemical reaction depends on the neutral nature of the reactants. और सेकंड पॉइंट में बहुत एल्यूमिनियम यानी कि एल लिखा गया and zinc react with the dilute hydro hydrochloric acid H two gas is the liberate liberated water soluble salt and these metals are formed, however aluminium metal react faster with deal. इस तरीके से गाइस इसका आंसर लिखा गया है। सो गाइस इसी तरीके से ये पूरी क्वेश्चन पेपर हमने एक वीडियो में देखी है। टोटली 25 मिनट्स तक आपने इस वीडियो को देखा। जिन्होंने भी वीडियो का लास्ट एंड तक देखा उनका दिल से शुक्रिया, जिन्होंने भी वीडियो को लाइक किया उनका भी दिल से शुक्रिया, चैनल को सब्सक्राइब किया उनका भी दिल से शुक्रिया, और नोटिफिकेशन पे सेट किया उनका भी दिल से शुक्रिया। वो बंदे जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया, वीडियो को लाइक किया, लास्ट एंड तक देखा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर किया, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन किया, पीडीएफ को डाउनलोड किया, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ श्योरली बोल सकता हूँ, मेरी शुभकामनाएं उनके साथ है, वो हंड्रेड परसेंट स्कोर कर जाएंगे और अच्छे से अच्छे मार्क्स लाएंगे बोर्ड एग्जाम साइंस के सब्जेक्ट में। बात क्योंकि सभी सब्जेक्ट की भी तो क्वेश्चन पेपर हमने अपलोड की ही है, लेकिन आप उसे भी देखते हो तो आपको हंड्रेड परसेंट आपको फायदा होने वाला है। अगर नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में हमने उस प्ले लिस्ट की लिंक भी दी गई है, कई सारी प्ले लिस्ट की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है, कोई भी वीडियोस देख सकते हो, क्वेश्चन पेपर की एनालिसिस के साथ भी है और सिंपल सी क्वेश्चन पेपर्स की भी हमने एक एक मिनट की, दो दो मिनट की आपके लिए अपलोड की है। और साथ ही साथ टेलीग्राम पे बहुत कुछ जो भी नई वीडियोस आई है, पीडीएफ्स आए, वो भी हमने आपके क्वेश्चन पेपर्स की मॉडल के तौर पर आपको पीडीएफ्स भी हमने सेंड किए हैं। सिर्फ हम भगवान से यही प्रार्थना करेंगे कि जो भी बच्चों ने वीडियो को देखा है वो अच्छे से अच्छे मार्क्स लाए, उनका अच्छे से अच्छे प्रैक्टिस हो। और बस इतना ही गाइज, आप भी आपको एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट, आप पढ़ाई करो एंड अच्छे से अच्छे मार्क्स लाओ। Thank you, thanks for the watching.